हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं तो ने उसे यूही आसानी साथ से दान्य दिया मेरे आद में कभी कुछ था ही नहीं ना तो चार साल पहले और नहीं हाट साल पहले छोड़िये ना सर रिपोर्ट फायल करेंगे कि इसने साजिया और सालीम का मतर कबूल किया और फिर भागने की कोशिश की और फिर भागने की कोशिश की और मने से ठोक दिया और नहीं नहीं साथ साथ आइसा मत करिये गा मैं मैं कुबल करता हो कि मैंने मैं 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 कुबल करता हो मेरा हाथ था लेकिन उसके बाद मेरा हाथ बंग गया था जादिया अबे, दो मना पृच्छा था इड़ना आप मेरे मेरे बहुट बड़ी गलती थे लिकिन में किसी का उत्राइब नहीं कर सकता हुए। मैं इतना बुर अद्मी नहीं नहीं हुँए। साप, साप एक यह खावर मेली हैं… इस नहीं मिला? तो अब भी जूट बोल रहा होगा कि उसे नहीं पता साजिया और सोहिल का है अब हम आपके क्या मदद कर सकते हैं अगर पूरे नून बरी विगतपूर और रामपूर में साजिया का पता करने की बहुत कोशच के पर उसका कुछ पता नहीं चला कि वह कहां से थी उसका परिव तो बड़ी मदद होगी जी जी हम समझ रहे हैं हमारे नेटवर्क में जितने भी मदर्से हैं और मस्जीते हैं ये फोटो हम सब्जेगे पहुचा दे हैं और एलान करवाद हैं इंशालला कोई ना कोई खावर जरूर मिलेगा ये ये अमारे सलीम है जी नफीसा अमारे सलीम देख कितना बड़ा हो गया वसीम ये चार साल पहले की फोटो शाजिया ने इसका नाम बदल कर सोहिल कर दिया तो अब कहा हैं वो हम पता लगा रहे हैं अफीसा और हम पता लगा के रहेंगे अब तो और भी बड़ा हो गया होगा हमें पैचाने गाबू साब मुष्टा कुस वरत तो कहां से उठा के लाया उसके आगे पीछे कौन था उसने हमें कुछ नहीं बोला इस बारे में साना जी बलाल मिया टाफिकिंग का चार्ज लगा रहे हैं मुष्पाक पास बच्चे चोरी करने का अल्जाम है मुम्बई लेकर जा रहे हैं अपने साथ और तुम लोग तुम सभी लोग तुम लोग तुम लोग तुम ली रुपीना यहां बोकारो जेल मेरो ज़ोग जब तक कि हमें इस शाजिया और सलीम नहीं बिल जाएं क्यों बहुत संगी जुर्म और जो मेरे साल तुआ है वो जुर्म नहीं है इतना बड़ा दोका दिया हुजे शादी और सलीम के बारे मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया मैं इम्रान को लेकर अपने माइके जा रही हूँ नहीं इसक्तुम कही नहीं जा सकती रुपीन इन ल कोई यहां इसा हो तुम? मुंबई मुंबई में कौन है? और करते क्या है वो? मेरा कोई नहीं है यतीम अब्बू अब्बू? तीस साल अब्बू, वो मेरा खांदान वांदान से मेरा कोई वास्ता नहीं है और आप लोगों कोई वास्ता नहीं होना चाहिए देख मुश्ताज, बात सिर्फ अमर की नहीं है मुझे तो शकल से बड़ी चंट लगती है ये लड़की जैर कुझे बड़गा छाएटान मेरे पीट पीछे मेरे सामने बहएँए और तुमने हमारी पीट पीछे उमारे आप एक लिएक पेटे मेरेटे मेला पेटालिया वो हाल आपका बेटा तो जूची किगा हुआ बच्चा है जो मैंने अपने दुपट्टे से लपेट लिया अरे अगर ऐसा ही था ना तो छोड़ा क्यों अपने पल्लू से बांदे रखती ना बस एक लब्स और बात नहीं होगी mustafg, हम तेरे निकाह में शरीक नहीं होगी अरे अब मुझक कैसी बाते कर रह Schweiz आप और आमगर निकाह में शरीक नहीं नहीं की तो निकाह कैसे होगा क्यों तुम अपनी अम्मी के पल्लु सबंद हो आज ना फैसल के लो, mustafg, मुझक कि तुम्हें पल्लू चाहिए यद्धुपट्टा मुष्टाफ तेरे सामने तेरी अम्मी और तेरी तोहिन कर रही है यह बदजाथ और तुम इसे बीवी बनाएगा बीवी बनाएगा शोहरो वाली सारी हडकते कर चुग है अपका मुन्ना हम बिस्तर हुए बिना तुम इंदी नहीं आती राजबाबू को तब मैंने का सभी भई निकाही कर लो शाजिया तो कोई चीज होती है शाजिया दो मिनट खामोश रहोगी तुमके खामोश रहेगी मेरी जूती पहले ना तुम अपनी अम्मी जान को खामोश करो रब्बू जान को मैं तुम से निकाह कर रही इन दोनों से नहीं वो तो इनों मुंबई लोट गए मुझताक हर अफ़ते पोन करता था आकाश के पोन पर पर कभी पे उसने वो सारत के जिक्र नहीं किया हमें तो लगा पला टल गई बोड़ दिया मुझतात्रे उस औरत को इसने तो रिष्टे भी दूना शुरू कर दिये थे अपने बिरादरी में और अचानक एक साल बाद दोनों फिर से आधम के वो भी एक बच्चे के साथ असलावालेकू अब्बो वालेकूम असलाव अरुकरियत अलहम्दोलिल्ला ये ये क्या है आपका पोता है अब्बो वो दिखाईनी देनी है ये वच्चा कौन है कहां से लाया तौबा तौबा अब्बो कैसी शर्मिंद की व्याली बात कर रहा है आपके खांदान के बीच को पूरे नौ महीने सीचा मैन अपनी कोप में ये सुहिल शेग है वल्द मुश्ताक शेग वल्द बिलाल शेग साब हमें शक्तो था कि कुछ गड़बड है और बच्चा चोरी का होगा ये तो हमारे जहन में भी नहीं था ले डूबी हमारे मुश्ताक को और आप लोग आप लोग ले डूबे मुझे अपने जूट के कुवे में छी लाले ते आप दोनों पर तुमारा बेटा मुश्ताक, शाजिया, सलीम नांपूर में जाकर क्यों बजगे थे मालिक हमने मुश्ताक को अपना लिया था, हमारा इकलोता बेटा है, मेरा एक छोटा खेत है, गेरेज है, आगे चलके उसी को सभालना था ना मैं भी बच्चे के प्यार में पड़ गई थी, बहुत चाहा उसे मुश्ताक चाहर साल बात लोटा था, मुश्ताक चूर हो चुका था, साहब अरे मुश्ताक, अचानक, शाजिया और सोल नहीं आया अरे क्या हुआ, कुछ बोलेगा या नहीं, वह भाग गई मुझे चुल के हमें बाद में पता चला के उन दोनों का निकाई नहीं हुआता, अगर हमें पता होता के बच्चा चूरी का है, तो हम खुद पुली स्टेशन आगे शिकायत करते, मुश्ताक ने हमें भनक तक नहीं पढ़ने दी, मुझे तो कई दफा शाख होता था, कि हो ना हो ये जिसे हम खुद भी याद करना नहीं चाहते थे, हम लए सिरे से मुश्ताक की जिन्दीगी बनाना चाहते थे, और हमें क्या पता था, फिर एक बार उसका साया हम पर राकर पड़ेगा, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है, कि मुश्ताक ने उस बच्चे की चोरी के बारे मे कि अब तक तक तुम लोग, तुम सभी लोग चक के दारे में हो, हमारे. मुश्ताक ने जो कहानी अपने माबाप को बताई थी क्या वो सक्स थी? क्या शाजिया और सलीम जो अब सोहेल था कभी पुलिस को मिलने वाले थी? क्या शेख परिवार पुलिस से शाजिया और सोहेल की कोई हकीकत छुपा रहा था? बहुत जल्द पुलिस को इन सवालों के जवाब मिलने वाले थे, जब उन्हें शाजिया के बैग्राउंड के बारे में पता चलता है सोहेल, सोहेल, सोहेल जल्दी बहा रहा है ए सोहेल, क्या हुआ जादी, मुख कर रहा हूँ जल्दी से आके जरा अपनी अम्मी को इस सब्जी दे जा आज तो कमर पकड़ी गई है मेरी मावल खेड़ा गाउं, जिललत धंबाद, वही की है यह आपके साजिया नकवी इस वात मावल खेड़ा गाउं में होगी? ये तो साब आपको इपता करना पड़ेगा वहाँ जाकर उनकी माँ है मुम्ताज, छोटा भाई है जावेद और उसकी बेगाउम तबसुम और हाँ वो सोहिल भी वही है शुक्रिया मुल्वे साब मावल खेडा नामे शाजे गाउंगा सलीम है वहाँ खबर यहाई है कि सोहिल है वावल अमारा सलीम हमारा सलीम जिसे उन्होंने प्सोहिल बना दिया है हाँ मस्कुर्ण मुम्ताज नग्वियों यहाँ आप लो मुम्भी पुलिस है यह अप्ती बेटी शाजिया है लगती तो है अलाईये से वोया नहीं रेती आठ साल से भाग रही है अब और नहीं नहीं सोहिल से अपको क्या मतलब? सोहिल कहा है स्कूल गया है और शाजिया का सोहिल से कोई तालूक नहीं है जेकिन सोहिल का अपनी असली अम्मी नफीसा अबू वसीम और पहन-फलक से तो तो त 나오 process है और कॉण है यह लोग और क्या बख्रेया भी आनाप शनाप यह वह अम्मी कौन है यह लोग एरे मुंबई पुलिस से हैं शाजिया को डूंड रहे हैं और हमारे सोहिल के लिए तो नई अम्मी और अब्बू भी पैदा कर दी नए अम्मी अब्बू नहीं असली अम्मी असली अब्बू जिनका दो म पुछ बखाए माजार पर चंदर चड़ा देना और दूआ करना हमारा सलीम हमें पहचान लेगी वह वह अम्में कैसे पहचानेगा गए तो अल्लाई ही जा लेगी विन हम तो उसे पहचान लेगी ने अ जब आप सकना। क्यों है राधी? यह है सोहिल, मेरा पोता, मेरे बेटे जाविद और तबस्थ्सुम का अस्ली बेटा यह सब और यह चाहिए अपमे? कौन है ये लो? कहरे तो मुंबई पुलिस से है, बाहुलिय हो गये है केहरें, Shaziya, हमारे Sohail को मुंबई से चुरा कर यहां लाई है. Shazya? सर, Shazya की शकल देखे हो ऐम नो साल होगा है. तुम कहरेओ के Sohail, Shazia का बेटा नहीं है? कैसे हो सकता है, सर? सबस्म ने जनाया हुशे. हम मुंबई से वसीम और नफिसा को अधिर करें के? पिर वो लोग बताएंगे कि कैसे आप लोगों की शाजिया ने के बच्चे सलीम को मुस्ताक नाम के साथ चुड़ा कर अपने पास रख लिया था उसका नाम सोहिल रखकर मैं इसे नहीं जानता सर और आप इस बच्चे की बात करें वो कोई और होगा यह कभी सलीम था ही नहीं शाजिया नौ साल पहले घर छोड़ कर चली गई थी पर सुहिल मेरा बेटा है मैंने जना है इसे मेरा जावेद का बेटा है जावेद पंचाहिद को बुला पुरे वो बताएंगे ने असली बात देखिये हम को बखेडा खाड़ करना नहीं चाहते लेकिन इस अचे कि आप लोगों की शाजिया ने मुंबई के कुड़ा इलाके के कंस्ट्रक्शन साइट से दो महिने के बच्चे सनीम को चुटाया है मुस्ताक के साथ आठ साल पहले और वो यह जी जी सर सारे कागजाद है बच्चे की जरम पत्री से लेके उसके मदर्सा की सर्टिफेकेट तक है और सर अगर आपने अब भी कहा ना कि सोहेल नी सली में तो सच में बहुत बखेडा खड़ा हो जाएगा क्या है रहे है साथ तबस्तु बच्चों के लिए के बहर जाओ नहीं सर बच्चे को बीच में क्यूं खसीट रहा है मैं बताते हूं आपको सब कुछ फिक है अब इता साथ में रहना सर्टिफिकेट में मा का नाम साजिया लिखा है क्या वो रहे थे तों लोग बार क्या लगतर बठे के दाखले में दौनों साजिया फारजीए है आपने कहा ना कि सालीम आठ साल का होना चाहिए मैं प्र हमारा सोह 10 साल का है सर अब सर्टिविट में देखो उसका डेटा बड़ दोहजार साथ है सर हां और मदरसा का दाखाजा पर देखी पांच सल का है वो दोहजार बारा में यह भी तो फर्जी है अरे फर्जी नहीं है सर आप लोगों ने तो आके बिचारे बच्चे को अंदर से हिला के रख दिया स हमारा सोहल 11 साल का है आप नहीं कहा ना वो बच्चा सलीम जब मुंबई से चोरी हुआ तो दो मेने का था पर 2010 में और तब तो हमारा सोहल तीन साल का था वा का नाम बड़ सर्टिफिकट पर शाजिया है यहां तरी बीबी तबसुम का नाम होना चाहे था ना अब बोलो क्यो सच्च्च का है का ही दायत कहदरी रज्या का पहला शोहर था कि दो हुझार में दोनों की शादी दिफरेक्ता ती कर दें और दौ histor natin फ्लीन को जनू धीन आं कि एक साल के अंदर ही शाजिया के शोवर हिदायत का एक कार एक्सेलेंट में इंतिकाल हो गए शाजिया के अपने ससुराल वालों के साथ हर रोज डडाई होती थी और एक दिन अपने बच्चे को लेकर वो यहां आ गए वहती मूभट और बेकल थी मेरी शाजिया जिंदगी जीने की तंमीज नहीं थी उसे अच्छा बुरा इस बात के तो कोई माइन नहीं थे उसके नहीं अरे दस जुम्मे नहीं हुए तुझे बेवा हुए हुए और तेरी गुल्षरे शुरू हो गए अरे बेवा हुए उ बुढ़ी नहीं थी ज़ी जब थाए नहीं है तो हाथ काट कर दूगगी अरे लोगों की बाते इतनी चुकती है न तो अपने कौनों मेन रूल थूसके निकला कर सड़क पर और अम्मी तुम भी लोग क्या बोलते है क्या सोचते है ठेंगा फरक पड़ता मुझे बच्चलन थी मेरी बेटी शरम नहीं हया नहीं जिम्मेदारी का कोई हैसास नहीं अपने बच्चे को यहां छोड़कर मुंबई भाग गई 2009 में उसके जाने के बद हमारी उससे एक बार भी फोन पर भी बात नहीं हुई है सोहल हमारा है साफ सिर्फ हमारा आपको जो चेकिंग करनी है कर लीजे सर लेकिन हमारा सोहल आट साल का नहीं ग्यारा साल का है हम सब यह सोहल के साथ अच्छे से रह दे थे हमने उसे कभी यह पता नहीं चलने दिया कि तमसुम उसके असलिमा नहीं है अराज आप लोगों के महरवानी से वो भी हो गया कैसे शुक्रिया दखुरो आप लोगों का बच्चे का भोरोसा तोड़ा है आप लोगों ने हमारे पुराने जख्मों को फिर से कुरे दिया सर आप इस्पेक्टर साफ सोहेल हमारे मदरसे में पढ़ता है और वो वाकरि में 11 भरस का है पर आपको इबात मालों गया और शाज्या है उसके असलिकान देके साफ दुनिया की हर तैजिम में यसाभ माना गया है कि जनम देने वाली से बड़ी पलने वाली मां होती है अगर से नहीं बलकी सारा गाव यह बात जानता है कि साजिया सोहिल की माँ थी कभी लेकिन उसे जावेद और तबसुम नहीं अपनी उलाद बना कर बढ़ा किया मौलवी साब, शाजिया ने बच्चा चुरा कर उसका नाम सोहिल रखकर बढ़ा किया उसे साजिया दोजार नो में जो गई तो किसी को नहीं मालूम वो कहा गई, क्या किया अब आप आकर बता रहें कि उसमें बच्चा चुराया और बच्चे का नाम भी सोहिल रखका है उसे जरूर बच्चा छोड़ने का मलाल रहा होगा तभी तो बच्चे का नाम भी सोहिल रखका है सोहिल बेटा क्राइम ब्रांच की टीम शाजिया के अतीब तक तो पहुंच पाई थी पर शाजिया तक पहुंचना भी बाती मुश्ताक अपनी बात पर अड़ा रहा कि शाजिया सोहिल को लेकर 2014 में चली गई बिगतपुर, नूनबारी, रामपुर और मावल खेला सभी गाउं में शाजिया के पोस्टर लगवा दिये गए और इनाम भी घुशित किया गया और पुलिस की टीम मुश्ताक के साथ मुंपई लोटाई जो सुहल हमें मिला वो शाजिया का रहा है कि Nafaida भी तो ढोला तो सुहल हिए का साथ मुपऑ है नफिस dużo हमें जाना का प् तो उसमें सलीन को सोहल बनके चुपाया है, तो उसके सोहल का मारे वाले कर दीजे, उसको खबर लगे कि तो खुद बाखुत बिल से निकलेगी नहीं पसी, बच्चा जाहे किसी कभी, बच्चे को मोरा बनाना गायर कानूनी, इंसानियत के खिलाफ है इंसानियत? कौन सी सानियत के बात कर रहे हैं? तो शाज़े और मुष्टाफ में अगर इंसानियत के खत्रा भी होता ना साफ, तो वो लोग इतना बड़ा सखम नहीं नहीं देते हैं, मैंने पहले ही कहा था, मत को लिए ये पिटारा, मत दीजी हमें उमीद, लेकि नहीं, पहल करो है मेरा सलीम उश्टक? करो है? मुझे लएपधा शाज़या और सलीम कहा हैं, वसीम? पैट में लिए मेरे बच्चे को तूने? शाज़या तूझे अपना माना था मैं? बाइचा तो समझा था तेरे को क्यो चुराया तूने? जिद्ने तू शाज़या के बारे में जानता आचिसलीम नहीं, पर मेरा सोहेल है सफतली ही कियो? नसता सलमान या शारुक क्यो नही? अपर ही हिरू आलाम नन नाम तो सोहेल ही होगा ये मेरा सोहेल है नहीं तरह को हो प्यार दिख़िया क् terrific सफतलीट छे बहुत अर्मान तयाँ map मेरे दिल में तरह बच्चे किने, लेकिन शाजिया नहीं सब बरबाद कर दी, वो जड़ते बरबादी की सिंदिकी में फिर से कभी उसे सोहल ना कहना, वो सिर्फ और सिर्फ मेरा और नफीसा का सलीम है आँ, तुम्हारा सलीम, सिर्फ तुम्हारा मुश्ताक और शाजिया की प्रेम कहानी साधारन नहीं, दोनों के बीच एक विचित्र, एक अजीब सा रिष्टा था यह सब उस कंस्ट्रक्शन की साइट पर शुरू हुआ, जहां वो पहली बार 2009 में मिले थी और पहली नजर में ही मुश्ताक शाजिया पर लट्टू हो गया था चाहत जिस्मानी थी, दोनों तरफ एक जरूरत थी, भूख थी जो एक ऐसे जजबे में वदल गई, जो दो इनसानों को ना मिटने वाले गहरे प्यार के प्रम में टाल दे मुश्ताक के लिए शाजिया एक जरूरत थी, फिर एक आदत और आखर में एक नशीली लट्स ही बन गई थी उस पर शाजिया के प्यार का जुनूर इस हद तक चड़ा हुआ था, कि उसके माता-पिता के कहने के बावजूद, मुश्ताक शाजिया को छोड़ने के लिए तयार नहीं था इसे बाते कर रहे हो तो, अबने अम्मी अबबू का एकलोटा बेटा हुँ मैं, उन्हे कैसे चोड़ सकता हुँ मैं तो रहला है तो उनके साथ, देखाने कितना जलील के रोन मुझे शाजिया, एक काम करते हैं, एक बच्चा पैदा करते हैं, देखना अम्मी अबबू यू मान जाए के रहता हुआ कि रहता हुआ कि यह नौ महीने की तकलिफ मैं नहीं जहल सकती है मतलब शादी के बाद भाद भी तू बच्चा नहीं चाहिए है अरे, तो समझ क्यों नहीं रहा, अगर बच्चा हो गया ना, तो हमारे बीच करी जो मज़े हैं, यह प्यार है ना, यू गुल हो जाएगा अब ऐसे भी मैं इतना दर्ड नहीं बरदाश कर सकती देख शाजिया, बच्चे के बिना तू और मैं खुश रह सकते हैं ने रहा लेकिन बच्चे के मीना, ममी अभू को मनाना बहुत मुशक्ल है तो उठालेथे किसी कर भच्चा उठालेते मतला हमने बच्चा दिखाना है ना, तो किसी कर भी बच्चा उठालेते, लो क्या देंगे अपने उठालेते ऑने महीने प्रेगनेंट नफीसा को टार्गट किया, उनुने तैह कर लिया था, कि नफीसा की कोख में टल रहा बच्चा उनका बच्चा होग। पूरे पांच महीने उन्होंने नफीसा और वसीम का फरोसा जी तैता, और प्लैनिंग के अनुसार बच्चे के आने के बाद बच्चे के साथ पूरी तरह खुल मिल गई बच्चे को उनका आदी बना दिया मुश्ताक और शाजिया की लव स्टोरी तो खत्म होई थी और उसकी वज़ा से कई जिंदगियां भी तबाह हो गई आठ साल से दर्द के अंधिरे में जी रहे नफीसा वसीम और फलक पर आशा की एक किरन चम्की तुखी पर फिर उन्हें मेराशा की खाई में दखेल गई सर, सर मने मुश्ताक को बेहिसाब तोड़ा उसके रामपूर की घर और अंगन को भी खुटवाया हर जगे से बर्ना मुश्ताक के अंदर से कुछ निकला और नो इसके घर के अंदर से लाद दिया गया है शाजिया और सोहिल के हो सकता है वो यहां मुंबई आई हो बच्चे के साथ यहां मुंबई में भी सभी बस्तियों कंस्रक्शन साइट पे दोनों के पोस्टर्स लगा दिया गया है सर अगर इंस्पेक्टर महातरे ने आकाश को ट्रैक किया होता है तो इस वक्त हम हमारे असली टाइप के केसिस पर लगे होते हैं आनन्त, जो केस मर्डर, रेप, ट्रक्स के नहीं होते हैं, वो केस कम सीरिस होते हैं कि वसीम, नफिसाब, फलक, इनका दर्द किसी मर्डर केस के दर्द से कम नहीं है। सॉरी सर, मेरा वो मतलब नहीं है। अब आनन सर गो सकता है कि इस केस में भी मुर्डर हुआ हो, सोहिल का? क्या हम सलीम का मुर्डर हुआ होगा? यह कहना अवाइड कर सकते हैं? यहां तक किस तोचना भी? नहीं सुनना है मचे? ओके साथ, सॉई साथ फोकस करो तुम दोनों कि सलीम को हम सही सलामत उसके माबाप तक हुचाने वाले हैं और इसके लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं? यह सोचो निगेटिव थिंकिंग की हाँ, कोई गुझाइश नहीं है, क्लियर? और दो इस डबल मुर्डर केस को लोकल इन्वेस्टिकेशन टीम ग्रैक नहीं कर पाई सो यू टेक ओवर एक्स्टामेरेटल अफैल लगता है पति को उठाओ और अपने ही स्टाइल से तोड़ो जरूर टूटेगा और अगर शेघर स्वाइफ मर चुकी है यार पति को उठाना है वो क्या है ओफ हो रात को सोई नहीं हो शाजिया और सलीम मिले नहीं है सर अभी तक असीम, नफीसा, अफलक आस लगाए बैटे नहीं कमिट क्या हो लोग असे सर ये क्या बड़बर कर रहे हो कौन है ये लोग सर वो 2010 का केस दो महिने का बच्चा जो अगवा हुआ था ओ या, अफकोर्स, अफकोर्स बर शेकर, फैंटास्टिक जोब मैं टेली रिपोर्ट्स देख रहा था एक्सेलेंट पर सलीम मिला नहीं है सर अभी तक तुमने अपनी और से पूरी कोशिश किये तुमने काम करो इस केस के एक फाइनल स्टेटस रिपोर्ट मुझे भेज़ो मैं उसे कोर्ट और चाइड वेलफेर को भेज़ दूगा ओके सर तुमने कोर्ट में आज़ी है तेरी कैसे भी करके तुझे जुडिशियल कस्टड़ी नहीं चाले जिमान मागोगा तेरी पर तुमसे भागने के लिए काउंगा और उसके बाद कॉली मुमार तुमार दीजिए ना कॉली सर ख़तम करिये मुझे मैं भी ठक गया हूँ सादे बच्चा चोड ड्रामा करता है शाजिया और सलीम कहा है कहां वार काड़ा उने गला दबाया था गठाथा मुझे कुछ पथा ये ता मैं क्या बोलू आपको मेने कुछ ये रुचला है मुझे कुछ नहीं पथा ये पता मुझे क्या बत ऑस्मोल भी निजिए शाजिया ख़ी हो ज़रूर पश्सोसाज़वा की उसने वेटे सुहें हो जोगा, इसलिए उसने सलीम का नाम सुहें लगा, और मुस्ताफ को भी छोड़ दिया और सलीम को लेकर बाग जिरूर उसने ना मतला हो, ताकि मुस्ताफ उस तक लादा से, सोचो तुम तोनों क्या नाम रखा होगा सुह। सर, जिन्हों ने पहला नाम दिया सलीम, अब तो उसके माबाप, नफिक्सा और वसीम ने भी पूछना छोड़ दिया, अपनी जिंदिगों में वापस लड़ गए, सर अधरवाइस मत लिजगा, लेकिन इस केस में आप, आनन सर और मैंने, हमने हमारे कमान के हर एक तीर को चला पीटर एक जबर्दस टिप लेका है, क्या टिप? हलो, आप शेकर साहब बोल रहे हैं, आप बोल रहा हूं, कौन? सलाम साहब, मैं मावल खेडा से रफीक आमद बोल रहा हूं, मावाल खेडा? साहब, मैं शाजिया को जानता हूँ, कहा है शाजिया स्वाग? चार दिन पहले तक मेरे साथ ही थी, मुंबई में, मुंबई में कहा है? और तुम कहा हूं इस वाग? देखो, मैं तुम्हें तुम्हें फिलाइट की रिटरन टिकट देता हूँ, अभी मुंबई पहुचो, मैं मुंबई में हूँ साहब, उसके साथ एक बच्चा भी है, आठ साल का, तुहेल? जी हाँ, साहब में बच्चा था, था मतलब, शाजिया का है, और बच्चा का है, बोलो, बो रफीक, एक बार फिर से किस्मत में करवट बदली थी, जब शाजिया और सलीम और सोहेल के मिल देने वाले इस केस का सच में क्लोज होने का संकेत था, जब मैं गाओं पहुचा तो मौलवी साहब से पता चला है कि शाजिया को ढूंडा जा रहा है, शाजिया को तो में बच्च्पन से जानता हूं साब, उसका भाई जावेद, मेरा बच्पन का दोस्त है, वो और मैं मौ पता चला, और जब मैं वापस आया तो शाजिया भाग गया थी, कहा भाग गई थी, नहीं मालूप साब, दोहसार चौदा की बात है साब, एक दिन ये शाजिया एकदम से मेरे खोली पर थमक गई, गोरे गाउ में, मुझे बूली, एक दगाबाज आशिक उसको पेट से बन करवाना था तो मैंने अपना नाम दे दिया कि मैं ही उसके बच्चे का बाफ हो और अब तक उसके शोहर होने का नाटक करता रहा, चार साल से हम लोग साथ में ही थे, तरहसल, शाजिया शारमिंदा थी, कि उसने अपने शोहर से होने वाले पहले बच्चे स्वहल को छोड़ करते हो कही हो कही है, क्या खलती हो नहीं रफीक यह सब जूट है यूस मुष्ताग की चार मुझसे बदला लेने के लिए मुष्ताग पुलिस के हरासत मैं और पुलिस खोचते वे आम मावल खेडा तक हुई हुई ते हैं मैं ट्रेन पकड़ रहा हूं और वह जाते ही एपन पुलिस को जब मैं लोटा शाजिया और सोहिल नहीं थे ना उनका समानता साभ उसके बाद से ुसका फोन बंद आ रहा है क्यों कि आ उसको फोन तुम ले? मेरे को नहीं मालूमता ना साब की वो शाजिया बच्चे को चुराई होगी और भाग जाएगी शाजिया और सोहिल की हाली की कोई फोटो है? आहां साब है ना शाजिया का नंबर सोहिल के स्कूल का पता और तुमारे गहर का पता देखो जल्दी आनन मुंबई का एक कोना भी छूटना नहीं चाहिए गोरा तक अगर जन्नु में भी बसी है ना तो वहाँ सा भी खेश के लाएंगे उस सर रफीक सच बोल रहा था सोहिल पिछले तीन साल से गोरे का उंग एक मुल्सबव स्कूल का स्टूटन है वाज स्कूल आया है नो सब सोहिल थर्ड स्टांडिड का स्टूटन अब इस्ट्रें पिछले तीन दीन से अप्संट पी नफीक ए फून के बास शाजय ने उस के सूल नहीं है कोई निशो तो इस वार वो बच्छ कर भागने से नोच चांद से नाफीसा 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 तो फोन की मेसेज आ रहे है पुलिस अभी भी शाजी और हमार बच्चे को ढून रही है यह देख बच्चे की फोटो भी चापी है यह देख नफीज़ा देख नहीं देखना मुझे यह देख नफीज़ा हमारो सलीम जिंदा है इसके आखे देख बिल्कुल तेरे पर गई है नफीज़ा और यह दो दिन पहले का मेसेज इसमें लिखा पुलिस अभी भी सलीम को ढून रही है क्या हो नफीज़ा यह अपना सलीम है नफीज़ा इस केस में खबरियों ने ओवर टाइम काम करके यह पता लगाया था कि शाजिया सोहिल के साथ इसी बस्ती में छुपी पुलिस और शाजिया के बीच बस एक दर्वाजे की दूरी तुम तुनों पीसे ज़े कवर को विक क्या है वर्पल कोई नहीं है मेटा आप दरो मत बिल्वी हमें अंदर आने दो नहीं शाजिया बार आजाओ देखो तुम्हारा खेल का अथम मैंने बोला नागरा पर कोई नहीं है ओके बिल्वी बाद नहीं है अबना इंकोी बिल्वी दरो मत मेरी बास सुनों अब आम्में बढाद नहीं नहींड अब आई उटनी पाहर के नीचे पिता पिटा अपको आपकी अम्मी के पासी ले जाने आए आए आपकू मतरो आपको मेरे अम्मी को चोड़ दो आप आप कॉले जा आप कॉ जहां मेरा नैएरी तुम्हारा नाम SOHA Ya नहीं तुम्हारा नम SOHais ser नहीं जिसे तुम्हारा नहीं कहे नहीं हो आपका साँगर कर दो दना कि जाए तुम्हारा नाम SOHAIL यह सह कह रहार हुए जीचा है Suha उसने रखा है तोवारा असली नाम है सलीम नहीं मैंनम सोहीले है मुझे मेरी अम्मी के पास जाना है सलाम वालाम नहीं करोगी अपने बच्चा चोरी के जोड़ीदार को मैंने शुरू से ही सोहील को अपने बच्चे की तरह पाला है और इस चल्लाज से दूर होने के बाद ही मैं उसे अच्छी परवरिश देपाई हूं साब अच्छी मा का खेल खेलने से अच्छी मानी बन जाएगी तू मुझे मेरे दिल में मालूम है साब मैंने बहुत गलत किया था सोहील को ठुकरा कर और उसे भी वड़ी गलती की थी सलीव को चुडा कर पर साब उस दिन के बाद पूरे आठ सालों तक मैंने सिर्व अच्छा किया साब सारी गुना मिका दिया मैं अजिया गुना कुल कपड़ों पर लगा दाग नहीं और कर्म को ज्यागवाला साबूने जिसे किसकर सारी गुनाओं को ठोया जा सके संगीन जुर्म किया है तुम लोगों त्राफिकिंगे चार्ज दगेंगे तुम पर बहुत लंबी जेलों इतनी लंबी सोहेल का चैरा तक भूल जाओगी तुम सुहेल ये तुम्हारे अबूं है वसीम और ये तुम्हारी बेहन है फलक और ये तुम्हारी अम्मी है नफीसा मुझे मेरी असली अम्मी जाई है उनका नम शाजिया है विटा, तुम अमारा सलीम है सलीम? मत को मुझे सलीम, मैं आम सोहील है, बात भी मत कर दो अट से, जोओ मी मत सोहील बेटा, अब हमें तुम सब कुछ सच बताना होगा मैंने कहा था ना तुम से, कई साल पहले तुम अपनी अम्मी से अलग हो के थे, तब तुम सिर्फ दो महीने के थे, जब शाजिया ने तुम्हारी असली अम्मी नफीसा से चुराया था, इसलिए तुम शाजिया को अपनी अम्मी समझ रहे हो, शाजिया तुम्हारी असली अम् सब पूरे लोग हो आप मुझे मेरी अम्मी जाईए बातना करो उससे पूरे आठ साल बाद उन्हें अपना बिछडा हुआ बच्चा मिला पर वो उसी औरत को मा मान चुका था जिसने उसे चुराया था सुहेल को चाइल्ड केर कमेटी को सौप दिया गया उन्होंने उसे एक चाइल्ड वेलफेर सेंटर में तब तक रखा जब तक ये थाबित नहीं हुआ कि वो वाकई में नफीसा और वसीम की ऑलाद है नफीसा और वसीम को चाइल्ड वेलफेर सेंटर में सरीम उर्फ सुहेल से मिलने की अनुमती थी उन्होंने उसके करीब जाने की कोशिश की पर वो उन्हें पता और माबाब अपनाने से साफ मना कर रहा था सर्थ डियाने रिपोर्ट अब ये मेडिकली कनफॉर्म है नफीसा और वसीमी सलीम की असली माबाब हमने चुराईवे बच्चे को ढूब लिए शाजिया और मुस्ताफ के खिलाब चार्शीट भी फाइल करने हैं तो कैसे केस क्लोज होगा है पता नहीं साथ सलीम नफीसा और वसीम को पूरी तरस रिजेक करता है सब अगर अचानक से आकर कोई बोले कि तुम्हारी मा तुम्हारी मा नहीं है कोई और मा है तो नाच्रोली बच्चे में काफी भारी ट्रॉमा होगा अगर जूती मा अपना जूत और चुर्म खुद बच्चे को बता दे तो शाजिया अगर तुम जूत भी गई तो कोड तुम्हें कभी सोहल से मिलने की परमिशन देगा यू मेरा बेटा।ई है शाजिया वो तुम्हार गुना है और हर गुना की सजा होती है कम स्थ सात साल तो कहीं निक है शाजिया अब तुम ये सोचो जब तुम जेल में होगी तो सोहल के क्या होगा मैं सजा बुगतने के लिए तयार हुषा पर मेरे सोहिल को मुझ सालग मत कीज़ मैं एक बार सोहिल को अलग कर जग हूँ अब दुबारा नहीं दुबारा नहीं कर सकती साथ साथ आप किसी सभी पूचिये सभी ही कहेंगे कि शाह से अच्छी वरत हो या ना पर माँ अच्छी है साथ मैंने बहुत मेहनत किया उसे अच्छी परवरिश देने के लिए तो क्या तुम अब यह नहीं चाहते हैं कि उसकी अच्छी परवरिश बरकरार रहे एक खुश मुझ साज बढ़ाने काबिल इंसान बने का देखो शाजिया जो भी सच है बता तो उसे तुमने उसे क्यों चुलाया था तुमारा क्या मकसद था सब कुछ से सच बता तो ताकि वो अपनी अम्मी अभू को एकसेप्ट कर सके यह उसके भविश्य का सवाल है शाजिया नहीं तो सोचो जब तुम जेल में होगी तो क्या होगा उसका उबटकता रहेगा हमारा बच्चो की तरह एक बार उसके भवश्य के बारे में सोचो, यह उसके भवश्य का सवाल है शाजिया, उसे सच बता दो शाजिया, यही बेतर होगा देखो तुम्हारे गुनाहों की भरपाई यही होगा, उपरवाला तुम्हें एक और मौका दे रहा है, गवाओ मत सोई, सोई मर की ऑचा, इंतो यहाए बिचा प्रच्न, मौकाहए बर आदे अन्मौस, तुम्हारे यहाए बचा है, इए पर चार Taiwan को होगाStudy से सच बेक्चा है तरे चुखे दुखे जोड़ शुखे, अजरु सुखे, चुखे! तुम मेरे पेट से नहीं, नफीजा के पेट से आये, तो मैंने तुझवे चुनाया था, यही सच है, और सच यह है, मै तेरी अम्टी नहीं हुँ, नफीजा तेरी अम्मी एप और आगे भी वो ही तेरी अम्मे रहे किया, इदे रिख आलो की सबजी बनाई तेरे लिए खा और क्या खायगा इसके साथ रोटी लुक चावल बेती नोचे चावल गाई गाई खाली अले बेटा जाओ प्लेटा नहीं ए उंचले गाना अच्छा स्कूल है मज़ा आएगा, चलेगा ला? चलेगा फ़ला, जरूर चलेगा, पहले इसे खाना खालेगा और तू भी खालेगा यहले पिटा आगा मुश्ताख शेख और शाजिया नकवी पर आईपीसी की धारा 363 के तहट अपरन के चार्जिस फ्रेम हुए है साथ ही धारा 365 लागू है एक इनसान को गलत तरीके से बंदी बनाने के लिए और धारा 34 भी लागू हुई है कॉमन इंटेंट यानि के मिलकर जुर्म की साज़िश रचने के लिए सलीम और सुहेल आखिरकार नफीसा और वसीम को बतार माबापस भीकार करने लगा है और फलक को अपनी बड़ी बेहन सलीम और सुहेल आखिरकार अपने घर को लौट रहा है जिस टीम ने इस केस को क्लोजर दिया वो अब अपने अगले केस में कूट पड़ी है सरकार, प्रशासन और अदालत द्वारा मिलकर चलाए गए स्पेशल मिशन की बदालत सलीम सिद्दकी, और सुहेल जैसे दरजनों केसे हल हुए जो सालों तक फाइलों में गुमनाम हो गए हमने इस केस में इस मिशन की सारी डीटेल्स बदल दी है ये केस अलग शहर में हुआ था और इस वक्त भी ये मिशन जारी है और बहुत सारे बच्चों को ढूनने में बहुत सारी टीम्स दिन रात काम कर रही है चाइल्ड किड्नापिंग और ट्राफिकिंग कतल के दरजे के जर्म है माबाब जीते जी मर जाते हैं और बच्चे का सब कुछ छिन जाता है और इसमें बच्चे या माबाब की किस्मत का दोश नहीं होता ये उनके खिलाफ हुए जर्म का परिणाम होता है हम उस टीम की भरपूर सराना करते हैं जिन्होंने इतनी मुश्किल से इस केस की तह तक जाकर बच्चा चोरी होने के पूरे आठ साल बाद भी बच्चे और उसके माबाब को मिलवाया हमारी सभी इंस्टिउशन से अपील है, दलील है कि वो हर मुमकिन कदम उठाएं जिससे बच्चे ट्राफिकिंग का शिकार ना हो अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी एक और चौका देने वाले केस के साथ और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है क्राइम जाएं